नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। तांडव अमेजॉन प्राइम पर रिलीज हुई हालिया वेब सीरीज है। इसमें मुख्य किरदार निभाया है सैफ अली खान, Dimple Kapadia, जीशान अयूब और Sunil Grover ने। इसकी कहानी शुरू होती है ग्रेटर नोएडा के मालकपुर नामक गांव से, जहां सरकार जबरदस्ती किसानों की जमीन को सस्ते दामों में खरीदकर उसे स्पेशल इकोनॉमी जोन में डाल रही है और इसके खिलाफ किसान प्रोटेस्ट कर रहे हैं। वहीं दूसरी ओर नोएडा में दिखाई गई पुलिस के एसआई ठाकुर श्रीकांत वर्मा, जिसको किरदार निभा रहे हैं, इस आंदोलन का मजाक बना रहे हैं और उसका साथी सब इंस्पेक्टर कोल्ड ड्रिंक में शराब मिलाकर दे रहा है। इसी बीच प्रधानमंत्री का पीए गुरपाल, जो किरदार निभाया है Sunil Grover ने, आकर सब इंस्पेक्टर को तीन मुस्लिम लड़कों पर गोलियां चलाने के लिए कहता है। दूसरी ओर इलेक्शन के रिजल्ट में बस दो दिन रह गए हैं और दो बार की चुनी गई देवकी नंदन, जो किरदार निभाया है तिग्मांशु धूलिया, की सरकार एग्जिट पोल में बहुमत ले चुकी है। देवकी के बेटे समर प्रताप, जो कि सैफ अली खान द्वारा निभाया गया है, बाप को साइड कर खुद प्रधानमंत्री बनने के सपने देख रहे हैं। वहीं बाप की पुरानी दोस्त अनुराधा, जो कि Dimple Kapadia जिसका किरदार निभा रही हैं, अपने नशेड़ी बेटे को डिफेंस मिनिस्टर बनवा रही हैं। तीसरी ओर वीएनयू नामक एक काल्पनिक विश्वविद्यालय दिखाया गया है, जो पहली ही झलक में जेएनयू होने की चुगली सी करता है। यहाँ के एक छात्र इमरान को पुलिस आतंकी कहकर उठा ले जाती है। ठीक उसी वक्त छात्र नेता शंकर, जो कि किरदार निभा रहे हैं मोहम्मद जीशान अयूब, एक प्ले कर रहा है जिसमें वो कोट पेंट पहने और मुंह पर प्लस के साइन से बना हुआ नीला पेंट लगाए हुए है, भगवान शिव का किरदार प्ले कर रहा है, जिसे एक लड़का नारद बन बता रहा है कि अब आपके मतलब शिव के फॉलोअर्स कम हो गए हैं और राम के बढ़ गए हैं। यहाँ कई फूहड़ जोक्स भगवान शिव के नाम पर मारे जाते हैं। अब छात्रों का एक जत्था इमरान को छुड़ाने के लिए थाने थाने के चक्कर लगाने लगता है और पुलिस बल उन्हें घेर कर पीटने का प्लान बना लेती है। वहीं समर प्रताप अपने बाप को हटाने का सारा प्लान बना चुका है, लेकिन आगे क्या होगा यह आपको इस सीरीज के नौवें एपिसोड देखकर ही पता चलेगा। डायरेक्टर अली अब्बास जफर ने अपनी ओर से मिक्सअप करके ट्विस्ट एंड टर्न करने की कोशिश की है। शुरुआती कुछ एपिसोड्स में पलक झपकने का मौका भी कम ही मिलता है, लेकिन गौरव सोलंकी की लिखी कहानी असल और काल्पनिक राजनीति और मिक्सचर्स बांटती है, मौका भुनाती नजर आती है। कुछ नयापन इसमें नजर तो नहीं आता, जबरदस्ती खिंचती भी नजर आती है। जगह जगह अल्पसंख्यकों पर होते अत्याचारों को थोड़ा ज्यादा सा ग्लोरीफाई कर कर दिखाया जाता है। एक्टिंग के मामले में सब बढ़िया है। सैफ अली खान शुरुआत में बहुत तेज तर्रार नजर आते हैं, लेकिन बाद में उनका कैरेक्टर थोड़ा सा ढीला पड़ जाता है। वहीं तिग्मांशु धूलिया की बात करें तो छोटे से रोल में भी उन्होंने अपनी छाप छोड़ी है। वहीं कुमुद मिश्रा बहुत बेहतरीन लगे हैं। Dimple Kapadia ने अवार्ड विनिंग एक्टिंग की है। Sunil Grover का आपको एक नया रूप देखने को मिलेगा जो यकीनन आपको पसंद भी आएगा। जीशान अयूब ने भी अपने कैरेक्टर के साथ न्याय किया है, हालांकि कुछ एक जगह पर वो ज़रा ओवर भी नज़र आते हैं। बैकग्राउंड म्यूजिक की बात करें तो काफ़ी अच्छा है, थ्रिल पैदा करता है। वहीं कुछ कुछ साउंड लाउड भी हो जाता है।
कुल मिलाकर तांडव एक मसाला वेब सीरीज है जिसमें आज की राजनीति में से कुछ बीती राजनीति में से वहीं कुछ और काल्पनिक बातों को जोड़कर तड़का मारा गया है और तड़के के साथ इसको पेश किया गया है। शुरुआत से ही कहानी एक प्रोपेगेंडा परोसती सी नजर आती है, पर प्रोपेगेंडा या किसी खास धर्म को खुश करती है या नहीं, ये देखने वाले की निगाह बेहतर जज कर सकती है। खैर, इस सब के बाद विवाद भी शुरू हो गया है। आपको बता दें कि सोशल मीडिया से लेकर तमाम जगहों पर विवाद की खबरें आ रही हैं। सोशल मीडिया पर सीरीज के खिलाफ गुस्सा जाहिर किया जा रहा है। इसे हिंदू भावनाएं भड़काने से जोड़कर भी देखा जा रहा है। इसी बीच आपको बता दें कि महाराष्ट्र बीजेपी के एक नेता हैं राम कदम, उन्होंने कहा है कि Saif Ali Khan एक बार फिर ऐसी फिल्म या सीरीज का हिस्सा हैं जो हिंदू भावनाओं को ठेस पहुंचाता है। उन्होंने कहा है कि डायरेक्टर अली अब्बास जफर को सीरीज से भगवान शिव का मजाक बनाने वाला जो हिस्सा है उसको हटाना ही होगा। एक्टर जिशान अयूब को इस पर माफी मांगनी होगी। वहीं एक और बीजेपी सांसद की बात कर लेते हैं। बीजेपी सांसद मनोज कोटक ने कहा है कि सीरीज के जरिए हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाई जा रही है। जल्द ही सीरीज के मेकर्स और कलाकारों के खिलाफ मामला दर्ज किए जाने की भी तैयारी की जा रही है।